कुल्टी थाना के नियामत पूर मोड में तेज रफ्तार डंपर ने एक बाइक सवार को खरसीट कर ले गया स्थानिय लोगुद्वारा होहला मचाय जाने पर ड्राइवर ने डंपर को रोका और बाइक सवार व्यक्ति की जान बाल बाल बच गई सूचना मिलते ही पलिस मौके पर पहुंची और घायल व्यक्ति को रिलाज के लिए आसनसोल जिलाज पता ले जाया गया पलिस ने डंपर को जब्ट कर लिया है कुल्टी थाना के नियामतपुर मोड के पास सनीवार सुभा 30 रफतार डंपर ने बाइक पर सवार एक व्यक्ति को जोड़ डार टकर मारती डंपर काफी दूर तक बाइक सवार को खशीट कर ले गया स्थानिय लोगों द्वारा होहला मचाय जाने पर ड्राइवर ने डंपर को रोका और इस तरह से दुर घटना में बाइक सवार व्यक्ति की जान बाल बाल बच गई इस घटना को लेकर इलाके में अफरा तफरी मच गई सुचना मिलते ही पुलिस तूरंत मौके पर पहुँची और घटना को इलाज के लिए आसनसोल जिलास पताल ले जाया गया पुलिस ने डंपर को जब्त कर लिया स्थानी लोगों का कहना है कि आमतौर पर नियामतपूर बजार में काफी भीडबार इबं चहल पहल रहती है जिस वक्त ये दुरगटना घटी नियामतपूर मोड के पास सडक में 9 इंट्री लागू रहती है ऐसे में डंपर कैसे 9 इंट्री रहते हुए भी सडक में प्रवेश कर गया इसे लेकर कई तरह के सवाल खड़े हो रहे है प्रत्तक्स दर्शियों ने बताया कि डंपर में कोई खलासी नहीं था और ड्राइवर अकेला था संभबत ड्राइवर सराप के नसे में था और वो बाइक सवार व्यक्ति को घसीट कर लगभग 3-4 फूर दूर तक ले गया इस घटना को लेकर स्थानिय लोगों में भारी आक्रोस व्यप्त है अब दूर तो जानि अटा 9 इंटी याचे किकोर एक ढूग जेश एटे अमरे बोक्ते परो ना अमरे देखिए प्राइप्राइवर एक लत्या था था फ़गणतिके पार हुये अब आपके प्राचीन सहर रानिगंज में कुलकाता महानगर की तर्च पर बन रहा है सहर के मध्य अत्याधुनिक रेसिडेंशियल कम कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स डेबलोप्ट बाइ दामदर कॉमोडिल्स प्राइबेट लिमिटेड इस अत्यादुनिक रेसिदेंशियल कम कॉमर्शियल कॉम्प्लिक्स में आपको मिलेंगे 1207 स्क्वार फिट से लेकर 1649 स्क्वार फिट एरिया का स्ट्री बेच के फ्लाट पार्किंग स्पेस साथी साथ आपको मिलेंगे स्विमिंग पूल, जीमनेसियम, कम्यूनिटी हॉल, कॉमर्शियल सौप्स, 24 आर लीप्ट और सिक्योरिटी गाट की फैसिलिटी फिर देर किस बात की अच्छे बाताबरन और सुरक्षित परिवेस में रहने के लिए आज ही संपर्क करे पी अन मालिया रोट दालपटी मोड, सोला अन दुर्गमंदिर के निकट, रानिगंज पसिम बर्दमान, कॉन्टाक नमबर 0341-244-1896, 9614147280, दामोदर रेसिडेंसी, ड्रीम होम, देस्टिनेशन